नमस्कार विज्यर्थे मित्रों अज़े आपने जोईशू दोरंडव विज्णान चेप्टर चौद नैसर्गिक स्त्रोतो भाग पांच सब प्रथम जोईशू आपने कार्बन चक्र प्रुथफी पर कार्बन जुदा जुदा स्वरूप मां मड़ी आवे छे हीरा अने ग्रेफाइट मां मुडभूत स्वरूप मां मड़ी आवे छे अहीं आक्रुती मां हीरो दर्षावयो छे बिजे आक्रुती मां ग्रेफाइट दर्षावयो छे जे मां कार्बन छो कार्बन ना परमाणू एक बिजाने साथे सटकोन आकार मां गोठोयला जुदा मड़े छे यह आपने जोई सक्के छे सटकोन जेवी रचना बने छे उपनना भगमा पन सटकोन जेवी आक्रुती बने छे बाजुमा छेल्ली आक्रुती जे मां सटकोन वधरे स्पष्ट जोई सक्का छे अवा घणा बधा सटकोन आकार मां गोठोयला कार्बन ना परमाणू आपने जोई सक्के छे एवु एक आखु स्तर जोवा मड़े छे कार्बन वातावरण मां सयोजन स्वरुपे कार्बन डायोकसाइड तरीके ज्यारे मुरुदावरण मां विवीत प्रकानना खनिजोमां कार्बोनेट अने बायकार्बोनेट तरीके मड़ियावे छे लेकिकतमा कार्बन चक्र एक कार्बन डायोकसाइड वायु ना स्वरुप मां जोवा मड़े छे सजिवमा कार्बननू महत्व सुझे तिजोई आपने बधास सजिवमा कार्बन आधारित अनुओ कार्बोधित एलेके कार्बोहाइडरेट, प्रोटीन, चर्बी, न्यूक्लिक एसीड अने विटामिन छे जुदा जुदा प्राणियोंनु बाहिय कंकाल अने अंतह कंकाल, सरीर नो बहार नुँ अने अंदर नुँ कंकाल कार्बोनेट क्षारो नुँ बनेलु छे वातावरणना सिवोटू नो उप्योग क्लोरोफिल धरावता बधा सजिवो, सुर्य प्रकाष ने हाजरीमा कार्बन डायोक्साइड नो उप्योग करी प्रकाष उंसलेशन ने क्रियाद्वारा त्यनु ग्लुकोज मा रुपान तर करे छे यहां कुर्ति मा जोई तो सवप्रधम वातावरणमाना कार्बन डायोक्साइड थी सर्वात करिये आ वातावरणमानो कार्बन डायोक्साइड वायू लिली वनस्पती प्रकाष नसलेशन नी प्रक्रियामा उप्योग मा ले छे अने आ प्रकाशनलेशननी प्रक्रियाथी लिली वनस्पती ग्लुकोज बनावे छे आ ग्लुकोज नो प्राणियों अने थोड़ा प्रवाणमा वनस्पती पन तेनो उप्योग करे छे ग्लुकोज ना अनु अन्य पदार्थोमा रुपान्तर पामे छे अथ्वा सजिवोमा महत्वना अन्य अनु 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 संसलेशन करवा उर्जा आपे छे वातावरणमा सिवोटुनो उमेरो जिवन्त सजिवोमा उर्जा मेडवानी स्वसन प्रक्रियामा ग्लुकोज नो उप्योग थाई छे स्वसन्नी क्रिया मां ओक्सिजन न उप्योग करिने के ओक्सिजन न उप्योग करिया वगर ग्लुकोज मां थी कार्बन डायोक्साइड वायू उत्पन न थाई छे एले के लिली वनस्पती अने प्राणियो ज्यारे स्वसन्नी क्रिया करे त्यारे आ स्वसन्नी क्रिया थी तथा विघटन्नी क्रिया थी वातावरण मां कार्बन डायोक्साइड वायू उमेराई छे एलेके ग्लुकोज माँ थी उत्पन्थतो कार्बन डायोकसाइड वायू वातावराण माँ मुर्त थाए छे दहन नी क्रियाव जेवी के रसोय माटे उष्मा एलेके गर्मी मेडा माटे परिवहन माटे वाहनो माँ पेट्रोलियम बर्तन तरीके वपराय छे ते अने उध्योगो माँ खनीज कोल्सो अने पेट्रोलियम नो बर्तन तरीके उपियोग थाए छे तेना द्वारा उत्पन्थतो कार्बन डायोकसाइड वायू वातावराण माँ उमेराय छे अहीं आपने आक्रुती माँ जोई तो मोटा मोटा व्रुक्षो माँ थी व्रुक्षो जमिन माँ दटाई जवा थी बन्तो खनीज कोल्सो अने वनस्पती अने प्राणियों ना मुरुद्योहो दटाई जवा थी एमा थी वर्षो नी जयो राशाणिक प्रकर्यानें अन्ते बन्तो पेट्रोलियम एले के खनीज कोल्सो अने पेट्रोलियम जेवा असमी बढ़ताण नो जयारे बढ़ताण तरीके उप्योग थाई त्यारे कार्बन डायोक्साइड वायू वातावरण मा उमेराई छे तदुप्राण वातावरण मा नो कार्बन डायोक्साइड वायू पाणी मा उगले छे अने आ पाणी मा उगलेलो कार्बन डायोक्साइड वायू कार्बोनेट बने छे जे लाइन स्टोन एलेके चुनाना पत्थर बने छे तदू प्राण, प्राणियों मां कार्बनिक संयोजन होई, तो आ कार्बनिक संयोजन मां थी ओ कार्बनिक कार्बोनेट बने छे जयर्थी औध्योगी क्रांती थाई, अने मोटा प्रमाण मां अश्मिबडतन ना उप्योक्सा थे वातावरण मां कार्बन डायोक्साइड नी टकावारी बम्ना प्रमाण मां वधी छे आरिते कार्बन नुँ विवीद बहुतिक तेमज जयविक क्रियावद्वारा पुन्ह चक्रिय कराण थाई छे अहीं, जमिन माथी पेट्रोलियम गाडी ने तेनु शुद्धी करण करता तथा उद्ध्योगों मां खनीच कोल सा अने पेट्रोलियम नो उप्योग करता तेमाथी नी करता धुमाड आपने जोई शक्के छे तो आरिते उद्ध्योगों मां अस्मी बर्तन नो खुब मोटा प्रमाण मां उप्योग थाई छे तो धुप्राद जैविक क्रियाव थी पन कार्बन डायक्साइड वयों उमेरे छे आम कार्बन चक्र सतत चाल्या करे छे हवे आपने जोई ए ग्रीन हाउस ग्रीन हाउस एटले उष्ण कटी बंधिय एटले के गरम प्रदेश छे उष्ण कटी बंधिय वनस्पतियों ने ठंडा वातावरण मां उष्ण मां जाडवी गरम राखवा माटे तैयार कराता काच ना बंध आवरणों काच ने बदले आवा प्लास्टिक ना आवरण पन वाप्रिश चकाई इहा पने आक्रुतिमां जोई शक्के छे प्लास्टिक ना शेड चारे बाजुति बांधी ने बंधावमां आवेलू ग्रीन हाउस के जेमां तापमान जडवाई रहे छे गरमी जडवाई रहे छे हवे आपने जोई ये ग्रीन हाउस असर केटलाक वाई ओ प्रुत्वी मां थी उसमाने तेना बाहार ना वातावरण मा ज़ती रोके छे आ प्रकानना वाई ओनो प्रुत्वी ना वातावरण मा वधारो थाई तो समग्र प्रुथ्वी ना सरेरास्तापमानने वधारे छे आ प्रकाननी असर ने ग्रीन हाउस असर कहे छे जरे सुर्य माथी कीरणों वी कीरण सो रुपे प्रुथ्वी युपरावे त्यारे आ वी कीरणों परावर्ति थाई ने फरिपाचा वातालनमा जाई त्यारे ग्रीन हाउस वायो होई कार्बन डायोकसाइड जवा वायो आ कीरणो जे परावर्ती थाए छे तेमाने उसमाने सोसीले छे तो कार्बन डायोकसाइड वायोनु प्रमान वातावनमा वधरे होई तो समग्र प्रूत्फिपननु तापमान वधिशक छे जेने ग्रिन हाउस इफेक्ट केवामा आवे छे ग्रिन हाउस वाईयो ना केटाक उदाहरन जोईए कार्बन डायोकसाइड वाईयो एलेके सी ओटू तदू प्रान विजावाईयो छे मिथेन सी एज फोर क्लोरो फ्लोरो कार्बन सी एपसी टूकू नाम छे त्येनू नाइट्रस ओकसाइड यह लेके एन टुओ वाईश्विक उष्मीकरण ना परिणाम यह लेके ग्लोबाल वर्मिंग ना परिणाम प्यलोचे आकरो उन्नाडो उन्नाणामा खूब गर्मी पड़े छे बिजु आबोहवानी परिस्थिती मा बदलाव वातावरणमा फीरफार खूब मोटा प्रमाणमा थो आपने घणिवार जोईये छे श्रियाडामा पन वर्साद पड़े छे उन्नाणामा पन वर्साद पड़े छे अने जारे चो मासामा वर्साद नी जरूर होई त्यारे वर्साद आउतो न थी द्रूप अदेस पर नो बरफ ओगड तो जवो ध्रूप प्रदेशो पर बरफ आवेल होई छे आ बरफ सतत ओगली रहे हो छे तो आ बरफ ओगलवा थी तेनु पाणी मा रूपान तर्थवा थी नदियो मा पूर आवे छे अने आ पाणी अन्ते समुद्र मा एले के दर्या मा जाए छे एना कारणे दर्याई पाणी नी पाणी उची आवे छे अने एना थी दर्या काठाना विस्तारो डूबी जाए छे ले दर्या काठाना रहेता लोको होई एमना रहेतार पन चिनवाई जाए छे अने ए रिती गलोबल वर्मिंग ने कारणे नुक्षान थाई सके छे आभार